यूपी के रामपूर कोतवाली मिलक शेत्र में फर्जी प्राइवेट नर्सिंग होम में उस वक्त हंगामा मच गया जब डिलीवरी के दुरान महिला की मोत हो गई सूशना के अनुसार परिजनों ने मोकी पर पहुंच कर परिजनों को शांत करवाया परिजनों ने हस्पताल पर जान बूच कर महिला को भरती रखने और रैपर ना करने और गाओं की आशा के द्वारा जान बूच कर प्रसुता को प्राइवेट हस्पताल में भरती करने का अरोप लगाया जानकारी अनुसाल कोत वाली शेतर के भोजीपूरा निवासी परदीप कुमार की पत्नी को गुरुवार की शाम प्रसर पिड़ा हुई पत्नी को लेकर गाओं की आशा के साथ वहर रजपूरा स्थ सरकारी हस्पताल गया वहां राद भर रजपूरा को भरती किये जाने के बाद डॉक्टरों ने उसे जिला हस्पताल रैपर कर दिया गया मृतक महिला के ससुर श्यामा चरण ने अरोप लगाया कि वह प्रसुता को लेकर जिला हस्पताल जाना चाहते थे लेकिन गाओ की आशा ने उन्हें वहां से ले जाने से रोक दिया आशा ने उन्हें जांसा दिया कि नगर स्थित एक प्राइवेट नर्सिंग होम में उसकी अच्छे खासी जान पैचान है वहां पर कम पैसों में रजणी की नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी आशा की बातों में आकर रजणी को शुकरवार की सुबा 11 बजे नगर के नवादिया चुराहे पर सिर्थ एक प्राइवेट नर्सिंग होम में भरती करवा दिया बरती किया जाने के कुछ देर बाद ही डॉक्टर ने उनसे जांस कराये जाने के लिए 9,000 और मरीज भरती के फाम पर दस्तकत लेने के बाद 18,000 रुपे जमा करवाए शामा चरह ने पुलिस को बताया कि भरती के एक घंटे बाद डॉक्टरों ने उन्हें बताया कि रजनी का ब्लड प्रेशर काबू में नहीं आ रहा है इसलिए नॉर्मल डिलीवरी नहीं होगी आपको 36,000 रुपे और जमा करवाने होगी ऑपरेशन के बाद बच्चे का जनम होगा अगर ऑपरेशन नहीं करवाया तो जच्चा और बच्चा दोनों की मोथ हो सकती है डॉक्टरों के कहने पर वह रजनी का ऑपरेशन करवाने के लिए तयार हो गए रजनी को आप्रेशन कक्ष में गए हुए सुभा से शाम के साड़े तीन बज गए लेकिन उन्हें और उनके बेटे परदीप को रजनी से मिलने नहीं दिया गया उन्होंने अस्पताल के डॉक्टरों से कहा कि उनके मरीज की छुट्टी कर दो हम अपने मरीज को जिला अस्पताल ले जाएंगे आरोप लगाया कि बार बार अनुरोध करने के बावजूद भी अस्पताल से छुट्टी नहीं दी गए शाम चार बजे ऑपरेशन कक्ष से निकले डॉक्टर ने बताया कि रजनी के ऑपरेशन के दुरान मोत होगे इसके बाद परेशनों ने हस्पताल में जम कर हंगामा किया हंगामी की सूचना पर कोतवाल ब्रिजेश कुमार यादव हस्पताल पहुंचे हस्पताल में रजनी के पती परदीप और ससो श्यामाचरे ने हस्पताल के डॉक्टरों पर लापरवाही बर्तनी ओपरेशन के नाम पर रुपे हेंट ने और रजनी को रैपर ना करने और ओपरेशन कर हत्या कारूप लगाया मृतक महिला के परिजनों ने पुलिस को कोई तहरीर नहीं दी थी कोतवाल ब्रिजेश कुमार यादव ने बताया कि मृतक महिला के परिजनों का कहना है कि मृतिका के माईके वालों का इंतजार किया जा रहा है माईके वालों के आने के बाद ही कानूनी कारवाई करने के बारे में हम सोचेंगे मृतिक महिला के परिजनों के द्वारा तहरीर मिलने पर पुलिस शव को पोस्ट मॉटम के लिए बेजेगी और विदे कारवाई करेगी इसकी बत नहीं थी मैं तो बात में आया था मैंने इन से खोला था कि लवी और यह बोले कि भाई यहां है इना 18 रुपे की जाचकी अंदर बैटे बैटने के बाद आसा थी यह थे तोनों लोग थे इनों बैटने के बाद कि ऐसा है सही है ऑस्पिटल कम खर्चे में काम हो जात इन्फेक्शन आया है ऐसा यहां कितन से जारी किट लगी कि भोगा तो मैंने कर जो भी हो इस चीत को हम ने जाते मगर हमारा पेस्टे सही हो अगर आपके कपजे का काम है अगर नहीं है तो हम लबी आस्पट है आप हम रफेपर कर तो बोले नहीं हो जाएगा इनों नहीं न इसके लिए जो आप इसके लिए जो आप इसके लिए कुले फून में कोई इनफेक्शन आ रहा है तो बले हमारे पास जो कपड़े बगारा किट पढ़ने के नहीं है तो ऐसा करो हम आप जिला स्पताल ले जाओ इनों ने रेफर का का गज दिया है तो हम ठीक है मंगर इनोंने टारक्ट जो है प्रिकास में लेके आई यह रामप यह रामप जो हमारे बगारा किट जो राज़ा राज़ गराना अधे बांगेर पाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब, शियर और शेर एंड शिर अब ज१ाने करें हैंने वाल